सो गाइस, क्या आपका Cycle Ka Seat जाम हो चुका है, सीट नहीं निकल रहा, सीट का जो पाइप है ये पाइप नहीं निकल रहा, जिसे सीट पिलर पाइप बोले जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कि सीट अगर आपका जाम हो चुका है, सीट का केचर नहीं खुल रहा है या फिर सीट का पाइप नहीं निकल रहा है फ्रेम से, तो कैसे आप आसानी से निकाल सकते हैं। इसके रिलेटेड में हमारे बहुत सारे ऐसे डियर सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर्स हैं जो कि हमें कमेंट किए हैं, तो उन्हीं का आधार पर ये वीडियो को बना रहे हैं। आप लोग का बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो आप लोग से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें, तभी आपको पूरा नॉलेज मिलेगा, तभी आप अपने से कर सकते हैं, वरना नहीं कर पाइएगा। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं दोबारा कि आप वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें। तो चलिए आप लोग को बताते हैं सीट कैसे एडजस्ट किया जाता है, कैसे निकाला जाता है सीट पिलर पाइप अगर जाम हो जाता है, सीट केचर अगर जाम हो जाता है। तो चलिए आप लोग का ज्यादा समय वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। So guys, seat pillar pipe अगर जाम हो जाता है तो सीट पिलर पाइप निकालने से पहले आपको क्या करना है, सीट को खोल के निकालना है। तो आप लोग को अच्छे से बताते हैं कि सीट को कैसे खोल के निकालना है, और अगर सीट खोलने के बाद भी अगर नहीं निकलता है तो इसका क्या प्रॉब्लम है और सीट पिलर कैसे निकालना है। तो चलिए आप लोग को सबसे पहले सीट को बताते हैं। तो आपको क्या करना है, चौदह पंद्रह नंबर का spanner ले लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ जो आप नट देख रहे हैं ये नट को आपको लूज करना है इस तरीका से, ठीक है। तो चलिए आप दोनों साइड फटाफट लूज कर लेते हैं, फिर आप लोग को आगे बताते हैं। जैसे आपको जो है एक साइड कर लेना है, एक साइड करेंगे तो देखिए सीट लूज हो गया है। उसके बाद दोनों साइड में आपको जो है बराबर लूज कर लेना है, ज़्यादा लूज नहीं करना आपको, ठीक है। इस तरीके से लूज करने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से घुमाना है, घुमाने के बाद इस तरीके से खींचना है। अगर इस तरीके से खींचने के बाद अगर सीट नहीं निकलता है तो आपको कैसे निकालना है चलिए बताते हैं। आपका सीट इस तरीके से लगा हुआ है, उसके बाद आपको क्या करना है, नट बोल्ट जो आप देख रहे हैं केचर का, पूरा नट बोल्ट को आपको जो है खोल के बाहर निकालना है इस तरीके से, ठीक है। तो हम नट बोल्ट को पूरा खोल लेते हैं। तो ये देखिए एक साइड का जैसे आप नट खोलेंगे तो इस तरीके से, उसके बाद जो है ये जो नट आप देख रहे हैं नट को इस तरीके से ठोकेंगे तो अपोजिट साइड से जो है ये नट आपका बाहर आ जाएगा, ठीक है। देखिए नट बाहर आ गया और सीट हमारा खुल गया, लेकिन सीट में जो केचर लगा हुआ था वो लगा हुआ नहीं है। जैसा कि गाइस देख पा रहे हैं केचर का जो क्लैंप होता है वो क्लैंप देखिए पाइप में फंसा हुआ है। तो ये क्या होता है कि अधिकतर दबने के बाद क्या होता है कि पाइप आपका चपटा हो जाता है, साइकिल का चपटा हो जाने के बाद ये क्लैंप जो है इसमें फंस जाता है और निकलता नहीं है। तो इसमें आपको करना क्या है, इस तरीका का Hammer ले लेना है। Hammer लेने के बाद इस जगह में आपको जो है प्रेस करना है, ठीक है। इस जगह में इस तरीके से प्रेस करना है। तो इस तरीके से अगर आप प्रेस करते हैं तो आसानी से जो है आपका क्लैंप निकल जाएगा बाहर, क्योंकि जो ये मुंह है इसका ये आपका फैल जाएगा, इसके वजह से जो है आसानी से बाहर आ जाएगा पाइप से, इस तरीके से, ठीक है गाइस। तो ये प्रोसेस के साथ में आपको सीट को पहले खोल लेना है। सीट खोलने के बाद आपको क्या करना है, जैसा कि गाइस ये पाइप आप देख पा रहे हैं सीट पिलर पाइप, तो ये हमारा जो पाइप है गाइस ये हमारा फ्री है, ठीक है गाइस, हम आप लोग को दिखा दिए। तो ये देखिए हमारा फ्री है और ये जो है एडजस्ट करेंगे तो अप डाउन ऊपर नीचे एडजस्ट हो जाएगा। जैसा कि गाइस देख पा रहे हैं एक हमारे पास एक्स्ट्रा फ्रेम है गाइस, और ये फ्रेम में हम आप लोग को दिखा देते हैं।
जैसा कि ये फ्रेम में आप सीट पिलर पाइप के पास में देख पा रहे हैं, तो देखिए कितना ज़्यादा एकदम रस्ट लग चुका है और ये सीट पिलर पाइप पूरा जाम हो चुका है, ये आपका खुल नहीं रहा। अगर हम नट को लूज भी कर देते हैं और हाथ से घुमाते हैं या फिर monkey plier या फिर तोता प्लायर के इस तरीके से घुमाते हैं तो ये घूम नहीं रहा है, क्योंकि पूरा सीट पिलर पाइप जाम है। इसी तरीके से साइकिल में हो जाता है गाइस। साइकिल का सीट पिलर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो फ्री है, एडजस्ट हो जाता है सीट। हम आप लोग को दिखाने और बताने के लिए ये प्रोसेस को कंप्लीट कर रहे हैं। तो जैसा कि ये फ्रेम में हम आप लोग को दिखाएं गाइस, तो चलिए ये सीट पिलर पाइप को अब कैसे निकालना है अगर जाम हो जाता है तो। सो गाइस, वीडियो देखते देखते आप चैनल को सब्सक्राइब करना भूल ना जाएं। इससे पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन ऑल कर दें और लाइक करना शेयर करना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला वीडियो है। और नीचे एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें वीडियो पूरा कंप्लीट देखने के बाद, क्योंकि गाइस आप लोग के लिए हम बहुत ही मेहनत से वीडियो को बनाते हैं और सही इन्फॉर्मेशन आप लोग को देते हैं ताकि आप लोग का कोई भी ऐसा प्रॉब्लम ना हो। आपको क्या करना है, घासलेट ऑयल ले लेना है। घासलेट ऑयल लेने के बाद थोड़ा सा जो है घासलेट ऑयल आपको यहाँ पर इस तरीके से जो है डाल देना है एकदम बढ़िया से, ठीक है गाइस। इस तरीके से घासलेट ऑयल डाल देना है पहले। तो ये देखिए हमने जो घासलेट ऑयल पहले डाल दिया बढ़िया से। उसके बाद आपको क्या करना है बताते हैं। उसके बाद आपको जो है इंजन का जला हुआ मोबिल रहेगा, इस तरीके का कीप में आपको ले लेना है जला हुआ मोबिल। इस तरीके से गाइस जो है आगी जला लेना है, ठीक है। आगी जलाने के बाद आपको क्या करना है, पूरा फ्रेम को बढ़िया से आपको जो है हीट करना है, ठीक है। सीट पिलर पाइप जो है आपको यहाँ तक रहता है, तो यहाँ तक जो है आपको पूरा अब हीट करना है, ठीक है, फ्रेम को। तो चलिए हम फटाफट हीट कर लेते हैं, उसके बाद फिर आप लोग को आगे का प्रोसेस बताते हैं। फ्रेम को हीट करते समय आपको क्या करना है, थोड़ा सा इस तरीके से हीट हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है, ऑयल ले लेना है और ऑयल लेकर के इस तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा डालना है, ठीक है, जैसा कि देख पा रहे हैं। और ऑयल डालते हुए फिर आपको जो है इसको बढ़िया से हीट करना है, ठीक है। तो चलिए हम हीट कर लेते हैं, फिर आप लोग को आगे बताते हैं। फ्रेम को हीट कर लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से कोई भी जुगाड़ लेकर के सीट पिलर पाइप को आपको इस तरीके से Hammer करना है थोड़ा थोड़ा, ठीक है गाइस, इस तरीके से देखिए इस तरीके से Hammer करना है, फिर ऊपर से आपको Hammer करना है। तो ये देखिए गाइस, अंदर में जितना भी रस्ट उस्ट लगा हुआ था वो सब अंदर में जो है झड़ गया है। और झड़ जाने के बाद जैसे ही हम इस तरीके से Hammer किए तो देखिए सीट पिलर पाइप जो है अंदर की ओर जा रहा है। तो इसे हमें जो है बाहर निकालना है। तो बाहर इस तरीके से तोता प्लायर से पकड़ लेना है और इस तरीके से घुमाने का कोशिश करना है। तो घूम तो नहीं रहा है, तो तोता प्लायर पकड़ लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा Hammer करना है तोता प्लायर में, इस तरीके से पकड़ करके। तो ये देखिए सीट पिलर पाइप हमारा बाहर आ गया। तो इस तरीके से सीट पिलर पाइप आपका जो है बाहर आ जाएगा, इस तरीके से बाहर निकाल लेना है।
इस तरीका से अगर आप बाहर निकालते हैं तो इसमें क्या होगा कि साइकिल का जो कलर होगा फ्रेम का, वो कलर आपका डिसकलर भी हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो अगर ये प्रोसेस आपको तभी करना है जब पूरा एकदम रस्ट लगा हुआ रहेगा, पूरा जंग लगा हुआ रहेगा, तभी आपको ये प्रोसेस करना है। हमारा जो है ये फ्रेम एक्स्ट्रा से था, इसमें ये प्रॉब्लम था, इसके वजह से हम आप लोग को ये प्रॉब्लम को डायरेक्टली फ्रेम में ही बता रहे हैं, ठीक। अगर आपका साइकिल में इस तरीके से होता है तो ओनली फॉर आपको सीट खोलना है और यहाँ पर जो है कोई जुगाड़ वगैरह लेकर के यहाँ पर आपको बढ़िया से हीट करना है, चारों तरफ हीट कर देना है। हीट करने के बाद जिस तरीके से जिस प्रोसेस के साथ में हम आप लोग को बताएं उस प्रोसेस के साथ में आपको कर लेना है, आपका सीट पिलर पाइप आसानी से बाहर आ जाएगा। उसके बाद आपको कुछ करने का जरूरत नहीं। फिर नया सीट पिलर पाइप जो आप साइकिल दुकान से खरीद के लाए थे, साइकिल शॉप से खरीद के लाए थे, वो सीट पिलर पाइप आपको लगाना है, पुराना वाला नहीं लगाना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो फिलहाल हम इसमें कुछ लगाने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये हमारा जो है ये साइकिल जो है हम फिर से रेडी करेंगे, साइकिल बनाएंगे, तो हम आप लोग को दिखाने के लिए और बताने के लिए ये प्रोसेस कंप्लीट करके हम आप लोग को दिखा दिए और बता दिए। जिस तरीका से आप सीट को खोले थे उसी तरीका से सीट को फिर आपको फिट कर लेना है। इसमें हम एक चीज़ और आप लोग को बताना चाहेंगे गाइस, अगर आप अपना फ्रेम को हीट करना नहीं चाहते हैं, ठीक है, तो आपको जो है घासलेट ऑयल डाल करके या फिर तारपीन ऑयल डाल करके आपको कुछ देरी तक छोड़ देना है, ठीक है। कुछ देरी के बाद फिर घासलेट और फिर तारपीन ऑयल डालना है। पाइप को थोड़ा सा जो है Hammer से प्रेस करना है, Hammer को जो है इस तरीके से थोड़ा थोड़ा प्रेस करना है, ठीक है। प्रेस करने के बाद आपको क्या करना है, ट्राई करना है। इस तरीके से तोता प्लायर ले लेना है या फिर कोई भी जुगाड़ आप ले सकते हैं। उसके बाद आस्ते आस्ते इस तरीके से Hammer करना है, ठीक है। इस तरीके से Hammer करेंगे, अगर सीट पिलर पाइप अगर आपका बाहर आ जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं आता तब आपको यह प्रोसेस करना है, हीट करने वाला प्रोसेस, ठीक है गाइस। और कलर अगर आपका डिसकलर हो जाता है तो जिस कलर का साइकिल आपका रहेगा उस कलर का आपको जो है फिर कलर कर लेना है, टचअप कर देना, ये आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इसमें हम गाइस एक चीज़ और आप लोग को बताना चाहेंगे, अगर आपका न्यू साइकिल है और न्यू साइकिल में अगर ये प्रॉब्लम होता है, सीट पिलर पाइप अगर जाम हो जाता है, तो इस सिचुएशन में आप ये प्रोसेस को ना करें, आप एक बार मैकेनिक से जा करके देखवा लें। आसपास में कोई भी मैकेनिक रहेगा, मैकेनिक से देखवा ले, मैकेनिक आपका प्रॉब्लम जो भी रहेगा ऑटोमेटिकली अगर सॉल्व कर सकता है तो कर देगा। क्योंकि guys seat pillar pipe jam होने का एक रीज़न नहीं होता है, बहुत तरह का रीज़न होता है। तो वो मैकेनिक देख करके आपको वो रीज़न का प्रॉब्लम बताएगा, अगर सॉल्व होने का रहेगा तो सॉल्व कर देगा।